अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to innovational blends. इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ कि कैसे आप एक सिंपल एलिमेंट पर 3D effect create कर सकते हो Illustrator पर। फॉर that purpose firstly मुझे एक सिंपल एलिमेंट चाहिए, हैंड ड्रॉन एलिमेंट, जिसकी मैं एक कॉपी बनाऊँगी आल्ट प्रेस करके। इन दोनों कॉपीज़ में मैं इतना गैप रखूँगी जितनी मुझे अपने 3D object की डेप्थ चाहिए होगी, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं इन दोनों के कलर्स को एडजस्ट कर लूँगी। कॉपीज़ के जो फ-, जो फ्रंट पे मेरे पास कॉपी है उसमें मैं डार्क कलर रखूँगी और जो बैक साइड पर कॉपी है उसमें मैं थोड़ा लाइट कलर रखूँगी। Then objects में जाके ब्लेंड के ऑप्शन को सिलेक्ट करें एंड then make. और अब अगर हम इसको जूम करके देखें तो इन दोनों कॉपीज़ के सेंटर में लाइंस आ रही हैं जो हमें नहीं चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट्स में दोबारा जाके ब्लेंड के ऑप्शंस को ओपन कर लेंगे, जिसमें से स्पेसिंग वाले सेक्शन में से हम स्पेसिफाइड शेप को सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे अब हमें उनके दरमियान जितनी कॉपीज़ चाहिए उनको वो हम लिख देते हैं। फॉर सपोज मैं हंड्रेड लिख रही हूँ और then enter. अब आप इसको देखें तो ये इसके बीच में जो लाइंस आ रही थी वो ख़त्म हो गई हैं और वो कॉपीज़ अब इतनी सारी हैं वो आपस में मर्ज हो गई हैं, वो अलग से शो नहीं हो रही हैं।
लेकिन अब इस एलिमेंट के कलर थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहे हैं तो इनको दोबारा से थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। तो लेयर्स वाले पैनल में जाके जो फर्स्ट कॉपी है उसकी लेयर को सिलेक्ट करेंगे एंड then उसके कलर को एडजस्ट कर लेंगे। इसी तरीके से सेकंड कॉपी को भी जब हमने कलर एडजस्ट करने हैं तो फिर पहले हम उसकी लेयर को सिलेक्ट करेंगे। कलर्स को एडजस्ट करने के लिए लेयर वाला पैनल ओपन करना लाजमी है, because अगर हम डायरेक्ट उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो दोनों कॉपीज़ के अलग-अलग कलर सिलेक्ट नहीं कर सकते। ओवरऑल एक ही कलर सिलेक्ट होगा पूरे एलिमेंट में, हमें डार्क टू लाइट वाला इफ़ेक्ट नहीं मिलेगा। कलर्स को एडजस्ट करने के बाद अब अगर हमें टेक्स्ट में भी ये, अ, 3D effect देना है तो उसके लिए भी सेम यही प्रोसीजर होगा। प्रोसीजर को पूरे को रिपीट करके टेक्स्ट में 3D effect create कर रही हूँ।
इस इफ़ेक्ट से हम अपने design को मज़ीद क्रिएटिव बना सकते हैं, अट्रैक्टिव बना सकते हैं, इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं उसके अंदर। I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक लाजमी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.